नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज राय। आज हम बात करेंगे औषधीय पौधा kaknasa के बारे में। यह बहुत ही दिव्य औषधि है और इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे। यह कौन कौन सी बीमारियों में काम करता है। इसका नाम है kaknasa, इंग्लिश में डेविल्स क्लाउज, टाइगर्स क्ला। इसका बॉटनिकल नेम है martynia annua. Kaknasa के गुण हैं कसाय, कटु, तिक्त रस युक्त, उष्णवीर्य, विपाक में कटु रस युक्त, कफनाशक, वमन कराने वाली, शोथ, अर्श, सफेद कुष्ठ को दूर करने वाली होती है। इसके स्थानीय उपयोग हैं। पके हुए फल को एक विशेष पत्थर पर घिसकर पेस्ट बनाया जाता है। यह पेस्ट बच्चों में निमोनिया को ठीक करने के लिए प्रयोग किया जाता है। पत्तियों के पेस्ट का उपयोग क्षय रोग, विषैले डंक और मिर्गी के इलाज के लिए किया जाता है। इसके रस का उपयोग गरारे करने के लिए किया जाता है। इसके अतिरिक्त पत्तियों का सेवन खुजली, तपेदिक, गले में खराश और गर्दन के उपचार में किया जाता है। फलों के पेस्ट का उपयोग एलेक्सेटेरिस के रूप में सूजन संबंधी स्थितियों और बिच्छू के डंक के उपचार में किया जाता है। फलों के तेल का उपयोग खुजली, एक्जिमा और टिनिया कार्पोरिस के उपचार में किया जाता है। जड़ के अर्क का उपयोग बेहोशी, गठिया, बांझपन और कैंसर के उपचार में किया जाता है। इसके और भी उपयोग हैं। यदि ताज़ा घाव हो, कैसा ही कटा पिटा हो, मांस भी ना हो और यदि पका भी हो तो इसकी पत्ती को कुचलकर घाव पर इसका रस लगा दें या उसको ऊपर भर दें तो दो तीन दिन में ही वह घाव ठीक हो जाता है। इसके बीजों को चबाने से इसमें दूध जैसा एक द्रव्य निकलता है जो जिससे प्यास नहीं लगती और इसका स्वाद लगभग बादाम के स्वाद जैसा होता है। खांसी में इसके बीजों की इसकी राख बनाकर, इसको जलाकर भस्म बनाकर इसके चूर्ण शहद के साथ खिलाया जाता है। यह औषधि कोढ़ के लिए भी उपयोगी है। एक छोटे मिट्टी के बर्तन में ये बिच्छू फल और नागफनी दोनों को बराबर लें और इनकी भस्म बनाएं। ये भस्म दांत खाज में काम करेगा। इसे जलाकर बीजों को भस्म बनाकर शहद के साथ खाने से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है।
पुराने ज़माने में ये देहात की जूतियों में लगाया जाता था। इससे जूतों में चरमर की बहुत तेज आवाज़ आती थी, जिससे रास्ते में सांप रात में ये आवाज़ सुनकर रास्ते से अलग हट जाते थे और बिच्छू इसकी इसकी गंध से दूर भाग जाते हैं। इस पौधे की गंध, जहाँ भी यह पौधा रहता है तो वहाँ बिच्छू आदि नहीं आते हैं। तो यह जूतों में लगाने का यह भी एक मुख्य कारण रहा है। इसके फलों को सरसों के तेल में पकाकर या पाताल यंत्र से उसका इसके बीजों का तेल निकालकर उसकी मालिश करने से जोड़ों के दर्द में बहुत फायदा होता है और चर्म रोग में भी यह बहुत ही बढ़िया कार्य करता है, चर्म रोग भी ठीक होते हैं। यह च्यवनप्राश की उनतालीस जड़ी बूटियों में इसका फल प्रयोग किया जाता है। यह च्यवनप्राश में भी डाला जाता है और यह ताकत के लिए सेक्सुअल पावर में इसका उपयोग होता है। यह पौधा शनिदेव को भी बहुत ही प्रिय है। यदि बिच्छू जड़ी बूटी शास्त्रोक्त विधि से यदि इसकी जड़ को धारण किया जाए तो शनि ग्रह के साढ़े साती और अड़ैया का दुष्प्रभाव काफ़ी हद तक कम हो जाता है। जो व्यक्ति नीलम मूल्य अधिक होने के कारण धारण करने में असमर्थ है, वे इसका लाभ ले सकते हैं, ऐसा बताया गया है। प्राचीन समय में इसके फल को सुखंडी रोग यानी मसान दोष रोगी के गले में डाल दें तो रोग कम हो जाता था। इसके ग्यारह फल दरवाजे पर, दुकान या मकान में लगा दें तो नज़र दोष नहीं लगता, ऐसा कहा जाता है। जोड़ों के दर्द में तो इसके सूखे फल हाथ की कलाई में धागा में बांधने से, पहनने से दर्द नहीं होता। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।